दोस्तों कल आपको वीडियो में बताया और समझाया था भाई जोशुआ फिलिपी, एरोन फिंच भले ही कितने बड़े बल्लेबाज क्यों ना हो, लेकिन big bash league match number 45 में परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे। कैसे क्यों, यही तो आपको वीडियो में समझाया था। इसके बाद दोस्तों कैमरून बॉयज का आपको बताया था भाई ये मेलबर्न रेनेगेड टीम का लेग स्पिन गेंदबाज कैसे क्यों और कौन कौन से सिक्सर्स टीम के बल्लेबाजों को परेशान करेगा, ना सिर्फ परेशान करेगा बल्कि आउट करेगा। साथ ही में दोस्तों आपको वीडियो में समझाया और बताया था कि भाई रेनेगेड टीम के बल्लेबाज शोन मार्श टीम के सबसे भरोसेमंद और सबसे बेहतरीन बल्लेबाज क्यों है। इवन दोस्तों टॉस के बाद आपको telegram channel में मैंने बताया था कि भाई big bash league match number 45 में बेन डेविस को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बनाऊंगा और बेन डेविस के शानदार परफॉर्मेंस के चलते हमने दोस्तों धमाल मचाते हुए ग्रैंड लीग से लेकर स्मॉल लीग तक सब में वन साइड विन कर लिया। अगर दोस्तों आप लोगों ने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो ये वीडियो देखने के बाद जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो आप पहले जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैं चाहता हूं आप टीम कॉपी ना करके खुद से अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाए। मैं चाहता हूं कि मैं आपको प्रोसेस समझाऊं ताकि आप लोग खुद से अपने एक अच्छा बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना पाए। अगर दोस्तों आप खुद से अपने एक अच्छा बेहतर टीम कॉम्बिनेशन नहीं बना पा रहे तो एट द लास्ट कॉपी करने का ऑप्शन होगा, जो कि आप telegram channel में जाके कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों अगर आप लोग खुद से अपना एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं तो आपके पास एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन होना चाहिए, वो इंफॉर्मेशन आपको वीडियो में मिलेगा। इसलिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। फिलहाल दोस्तों आज बात करेंगे ब्रिस्बेन और एडलेड टीम के बीच होने वाले टी ट्वेंटी मैच Prediction के बारे में, और हमेशा की तरह एक बार फिर आज मैं आपको बताऊंगा कैसे क्यों आप big bash league के मैच नंबर 46 में अपना एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बनाते हुए ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग विन कर सकते हैं। अब दोस्तों पहले तो आज हम बात करेंगे grand league point of view से, और मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे गेंदबाज के बारे में जिसको काफी कम लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे, लेकिन वो गेंदबाज अपनी शानदार गेंदबाजी के चलते आप सबको चौंका सकता है। अब दोस्तों देखिए, मैंने आपको कहा मैं बताऊंगा एक ऐसे गेंदबाज के बारे में जो शायद अच्छी परफॉर्मेंस कर सकता है। मैंने आपको गारंटी नहीं दी, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं फैंटेसी में आप लोग अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाते हैं चांस पे, क्योंकि आपको भी नहीं पता होता आपने जिस खिलाड़ी को टीम में शामिल किया क्या वो परफॉर्मेंस करेगा। आप दोस्तों वो खिलाड़ी पे चांस लेते हैं। सिर्फ दोस्तों मैं इतना सा डिफरेंट करता हूं कि मैं आपको ये समझाता हूं कि आपने जिस खिलाड़ी पे चांस लिया उस पे आपने चांस वो क्यों लिया। फिलहाल दोस्तों वो गेंदबाज का नाम है क्यूमेन, जो कि दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी करते हैं, और इस गेंदबाज को अगर टीम ब्रिस्बेन का खिलाएगा तो फिर ये धमाल मचा सकता है। कैसे क्यों वीडियो में आगे चल के मैं आपको पूरा समझा दूंगा। फिलहाल दोस्तों अगर मैं small league point of view से बात करूं तो ब्रिस्बेन टीम के चार खिलाड़ियों को आज लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे। जैसे कि दोस्तों पहला तो आपका बेन डकेट है, दूसरा सैम है, गेंदबाजी में जेवियर और स्किटी को अपनी टीम में शामिल करेंगे। दोस्तों ये तो हो गए ब्रिस्बेन टीम के चार खिलाड़ी जिनको लगभग सब लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे। लेकिन जैसे ही लोगों को पता चलेगा big bash league match number 46 में भाई क्रिस लिन खेलेगा उनके दिमाग में एक सवाल दौड़ेगा, क्या भाई मैं क्रिस लिन को आज अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर लूं, क्योंकि अगर लिन का बल्ला चल गया तो ये मुझे अकेले दम पे हरा सकता है। अगर लिन का बल्ला चला और मैंने इसको अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया तो ये मुझे अकेले दम पे मैच भी विन करा सकता है। तो क्या भाई आज होने वाले बिग बैश लीग के मैच नंबर छियालीस में लिन परफॉर्मेंस करेगा या परफॉर्मेंस नहीं करेगा, यह आपको समझाऊंगा। साथ ही में दोस्तों लिन के पार्टनर मैक्स ब्रांट के बारे में भी आपको बताऊंगा। अब दोस्तों देखिए, मैं आपको डाटा साइंस की मदद से समझाने की कोशिश करने वाला हूं कैसे क्यों क्रिस लिन रन बना सकता है, कैसे क्यों क्रिस लिन को एडिलेड का टीम जल्दी आउट कर सकता है। ऐसा ही कुछ दोस्तों हम करेंगे मैक्स ब्रांट के केस में। फिलहाल आप ध्यान दीजिए, क्रिस लिन दोस्तों पिछले दो T twenty match Covid positive होने के चलते नहीं खेल पाए। अब एडिलेड की टीम के साथ खेलेंगे और लिन की कमजोरी क्या है दोस्तों, कमजोरी है लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने टिक के बल्लेबाजी नहीं कर पाते। वो जो एडिलेड का टीम है उनके पास तो दो दो लेग स्पिन गेंदबाज मौजूद है, एक का नाम है फावेद अहमद और दूसरे का है राशिद खान। फिर दोस्तों इनको ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने थोड़ी दिक्कत है। दोस्तों ध्यान दीजिए, ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने आउट तो हुए लेकिन दोस्तों काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी की। अब दोस्तों एडिलेड की टीम पे डिपेंड करता है क्या वो ऑफ ब्रेक गेंदबाज को इसके सामने गेंदबाजी कराने का रिस्क लेगा, क्योंकि दोस्तों फिफ्टी फिफ्टी चांस है, या तो लिन दोस्तों ऑफ ब्रेक गेंदबाज की पिटाई कर देंगे या वो ऑफ ब्रेक गेंदबाज उनको विकेट दिला सकता है। और दोस्तों ऐसा ही एक पार्ट टाइम ऑफ ब्रेक गेंदबाज एडिलेड की टीम में मैथ्यू शॉर्ट के रूप में मौजूद है। फिर दोस्तों अगर आप बात करें मैक्स ब्रांट की, इनकी भी कमजोरी है लेग स्पिन गेंदबाजी। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं इनको भी परेशान करते हैं दोस्तों ऑफ ब्रेक गेंदबाज, यानी दोनों ही बल्लेबाजों की एक ही कमजोरी। इसके अलावा दोस्तों आप मैक्स ब्रांट के सामने तेज गेंदबाजों को गेंदबाजी करा सकते हैं, इवन लेफ्ट आर्म मीडियम को। लेकिन शायद दोस्तों जो एडिलेड का टीम है उनके पास कोई लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज ना हो, तो फिर दोस्तों मैक्स ब्रांट को आउट करना है तो लेग स्पिन गेंदबाजों को गेंदबाजी करानी पड़ेगी। अब दोस्तों देखिए, मैं आपको थोड़ा सा रियलिटी चेक कराऊंगा कि भाई जो गेंदबाज लेग स्पिन है एडिलेड की टीम में, क्या वाकई में वो इन बल्लेबाजों को परेशान करते हैं। फिलहाल आप देख लीजिए क्रिस लिन है, क्रिस लिन के सामने राशिद खान है। राशिद खान क्या, राशिद खान एक लेग स्पिन गेंदबाज है और दोस्तों क्रिस लिन के सामने तैंतालीस बॉल किया और लिन ने इकतालीस रन स्कोर किया, लेकिन आउट तीन बार हो रहे हैं, यानी लिन दोस्तों काफी धीमी बल्लेबाजी करते हैं राशिद के सामने, इवन राशिद खान को आउट भी कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे मैक्स ब्रांट राशिद के सामने दस बॉल में बारह रन किया और तीन बार आउट हुआ। राशिद खान ने मैक्स ब्रांट को सिर्फ और सिर्फ दस बॉल में तीन बार ही आउट कर दिया। आपको पता चल रहा है बल्लेबाजों की कमजोरी के बारे में। इसके बाद दोस्तों फावेद की बात करें तो देखिए फावेद के सामने जो लिन है काफी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, चौवन बॉल में अस्सी रन किया, आउट सिर्फ दो बार ही हुए। अब दोस्तों इससे एक चीज समझ आती है कि राशिद खान जो विकेट टेकिंग लेग स्पिन गेंदबाज है, अब ये डिपेंड करता है एडिलेड की टीम पे कि वो उसका इस्तेमाल कब और कैसे करेगा। अगर दोस्तों एडिलेड की टीम ने राशिद को थोड़ा देरी से गेंदबाजी कराया और दोस्तों क्रिस लिन और मैक्स ब्रांट ये दोनों बल्लेबाज मिलकर पहले चार ओवर बल्लेबाजी कर जाएंगे तो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर बड़ा टारगेट बना सकते हैं, या फिर ये दोनों बल्लेबाज बड़ा स्कोर कर सकते हैं। तो इस बात का ध्यान दीजिए। यानी दोस्तों हम टॉस का थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, टॉस हो जाने के बाद हमें पता चलेगा जो एडिलेड की टीम है वो क्या दो स्पिन गेंदबाजों के साथ खेला, यानी दो लेग स्पिन, एक तो आपके राशिद दूसरा फावेद। क्या दोस्तों मैथ्यू शॉर्ट को भी गेंदबाजी कराएगा?
इसका अपडेट भी टॉस के बाद हमें मिल जाएगा। अगर दोस्तों गेंदबाजी कराएगा तो क्या उसे पावर प्ले में गेंदबाजी करने का मौका मिलेगा, क्योंकि दोस्तों आप बाकी गेंदबाजों को देखिए, आपके वह शैगार हैं, चौदह बॉल में पच्चीस रन लिन ने बनाया, हालांकि लिन दो बार आउट हुआ, लेकिन दोस्तों रन भी स्कोर कर रहा है। चांस की बात करें आउट हो भी सकता है, रन भी स्कोर कर सकता है। फिर दोस्तों आपके पीटर सिडल है और आपने आमतौर पर देखा होगा जो एडिलेड का टीम है इनके कप्तान है सिडल, जो दोस्तों अमूमन पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करते, यानी पावर प्ले के बाद गेंदबाजी करने आएंगे। और यही चीज मैं आपको समझा रहा हूं, अगर एडिलेड की टीम के ये गेंदबाज पावर प्ले के बाद गेंदबाजी करते हैं तो लिन इस टीम के गेंदबाजों की पिटाई भी कर सकता है। इसलिए दोस्तों लिन पे जो फैसला है वो हम टॉस के बाद लेंगे, जब एडिलेड टीम के गेंदबाजों के नाम सामने आएंगे कि एडिलेड टीम किन किन गेंदबाज को खिलाएगा, और वो सारी इंफॉर्मेशन टॉस के बाद आपको टेलीग्राम में दूंगा। फिलहाल दोस्तों मैं मैक्स मैक्स ब्रांट को अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर नहीं करूंगा, क्योंकि दोस्तों एक तो राशिद के सामने भी आउट हो रहे हैं, दूसरे सिडल के सामने तेरह बॉल में सिर्फ बारह रन किया और दो बार आउट हुए। इससे दोस्तों एक चीज आपको पता चलती है, भले ही भाई क्रिस लिन मैक्स ब्रांट आज रन स्कोर कर दे, लेकिन अपनी फैंटेसी टीम में पीटर सिडल और राशिद खान को ड्रॉप करने का रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि भले ही दोस्तों इन गेंदबाजों को विकेट ना मिले, लेकिन दोनों गेंदबाज टाइट गेंदबाजी कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करेंगे इनकी टीम के बाकी बल्लेबाजों के बारे में। देखो टीम के पहले दो बल्लेबाज उनको लेग स्पिन गेंदबाज से दिक्कत था, फिर दोस्तों आपके बेन डकेट और सैम है, दोनों वापसी करेंगे। ये दोनों दोस्तों लेग स्पिन के सामने अच्छा खेलते हैं, लेकिन भाई लेग स्पिन गेंदबाज अलग है और राशिद अलग है। जब राशिद गेंदबाजी करने आएगा तो किस तरह उसको हैंडल करेंगे इसके बारे में आपको समझाऊंगा। फिलहाल दोस्तों राइट आर्म मीडियम गेंदबाजों के सामने काफी ज्यादा बार आउट हुए, यानी दोस्तों ये दोनों लेग स्पिन के सामने अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। लेकिन यहां देखिए जब राशिद खान गेंदबाजी करने आया, बेन डकेट को सोलह बॉल में सिर्फ अट्ठारह करने दिया, एक बार आउट कर दिया, यानी रनों पे लगाम भी लगाई और बेन डकेट को आउट भी किया। इसके बाद आपके सैम है, सैम को सात बॉल में ग्यारह करने दिया, एक बार आउट किया। अब दोस्तों हमें टॉस के बाद इस चीज को थोड़ा सा एनालिसिस करना पड़ेगा कि गेंदबाज तो एक है राशिद, लेकिन दोस्तों किन किन बल्लेबाजों के सामने गेंदबाजी करेगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि दोस्तों राशिद गेंदबाजी करने आएगा और पहले गेंद पे आपके Ben Duckett, Sam, Chris Lynn, Max Bryant को आउट कर देगा, तो टॉस के बाद क्या समीकरण बनेगा, कब राशिद को गेंदबाजी कराई जा सकती है, इन्हीं सब चीजों को दिमाग में रखते हुए दोस्तों अपना फाइनल टीम कॉम्बिनेशन आज हम बनाएंगे। फिर आप टॉम कूपर को लीजिए, टॉम कूपर भी दोस्तों लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने आप देख लीजिए कितनी बेकार बल्लेबाजी करते हैं। पैंतालीस बॉल में उनतीस रन किया, दो बारी आउट हुए। ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने चौदह बॉल में अट्ठारह किया, लेकिन आउट दो बारी हो जा रहे हैं। इससे दोस्तों आपको समझ आ रहा है कि आज अपनी फैंटेसी टीम में अगर आपने राशिद और पीटर सिडल को अपना कप्तान वाइस कप्तान बनाया तो किन बल्लेबाज से दूरी बनानी है, अगर दोस्तों आपने क्रिस लिन को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया तो किन गेंदबाज से दूरी बनानी है। फिलहाल दोस्तों दोनों टीमों के बीच खेले गए पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस की परफॉर्मेंस की मैं बात करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपको समझा सकूं कि कैसे क्यों कौन बल्लेबाजों ने परफॉर्मेंस किया।
अब दोस्तों ध्यान दीजिए, ये पिछला टी ट्वेंटी मुकाबला जो 23 दिसंबर 2021 को खेला गया, ये 29 जनवरी 2021 को खेला गया। आप दोस्तों मेरे को सवाल करोगे भाई बेन डकेट और सैम, आपने कहा भाई दोनों लेग स्पिन के सामने आउट करते हैं, फिर आपने ये भी बताया कि भाई राशिद ने इनको आउट कर दिया। अगर राशिद इनको परेशान करता है तो इन्होंने तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को बेन डकेट ने अठहत्तर और सैम ने उनचास क्यों स्कोर किया और राशिद ने तीन विकेट क्यों चटकाए। दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, इसी टी ट्वेंटी मैच में राशिद खान ने चार ओवर गेंदबाजी की, ठीक है। पहला ओवर राशिद खान ने जल्दी किया और जब ये दोनों बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे थे तो बीच में राशिद खान ने कोई ज्यादा गेंदबाजी नहीं की। राशिद खान ने दोस्तों बीच में सिर्फ एक ओवर गेंदबाजी की और इन दोनों ही बल्लेबाजों ने संभल के बल्लेबाजी की और राशिद के उस ओवर में सिर्फ दो रन बनाए। इसके बाद दोस्तों राशिद ने कोई गेंदबाजी नहीं की, दोनों बल्लेबाजों ने बाकी गेंदबाजों के सामने जम के रन लूटे। लेकिन जैसे ही राशिद खान दोस्तों फिर से वापस आया, राशिद खान ने इन दोनों बल्लेबाजों को एक ही ओवर में आउट कर दिया। यानी दोस्तों यही चीज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि भाई ये डिपेंड करता है टीम के कप्तान पे कि वो राशिद का इस्तेमाल कब कैसे करेगा और दोस्तों कब कैसे करेगा इसी पे डिपेंड करता है राशिद किन किन बल्लेबाजों को आउट करेगा। इसके बाद दोस्तों पीटर सिडल ने दो विकेट चटकाए, ठीक है। फिर यहां पे आ जाइए, आपका क्रिस ने भी परफॉर्मेंस नहीं किया, सैम ने भी नहीं किया, जिमी ने किया। यहां दोस्तों पीटर सिडल, वैश एगार फिर से आपको नजर आ रहे हैं। फिर दोस्तों आप यहां पे आएंगे, जब देखिए एडिलेड की टीम ने ब्रिस्बेन को फिर परेशान किया, यहां पे वैश एगार का नाम है, पीटर सिडल का नाम है, एगार के चार है, सिडल के तीन विकेट है। दोस्तों तेईस दिसंबर दो हज़ार बीस की बात करूं, इसी दिन पीटर सिडल ने दो, राशिद ने दो, वैश एगार ने एक विकेट चटकाया। इससे दोस्तों एक बात बड़ी सिंपल है कि भाई चाहे कुछ भी हो जाए, एडिलेड टीम के जो तीन गेंदबाज हैं पीटर सिडल, राशिद खान, वैश एगार, इन तीनों को जरूर अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कीजिए और इन तीनों ही गेंदबाजों को बारी बारी अपनी फैंटेसी टीम में आप कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं। अब दोस्तों जिस तरह मैंने आपको ब्रिस्बेन टीम के प्ले प्रोफाइल के बारे में समझाया, ऐसे ही मैं आपको एडिलेड टीम के खिलाड़ियों के बारे में बताऊंगा कि इनकी टीम के कौन कौन बल्लेबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करना है और कौन से गेंदबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करना है। साथ ही में दोस्तों अगर आपको ध्यान हो, वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने कहा था भाई ब्रिस्बेन टीम का एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है क्यूएन मेन, वो दोस्तों इनके बल्लेबाजों को परेशान कर सकता है। कैसे, क्यों, अब टाइम आ चुका है कि मैं आपको समझाऊं। फिलहाल दोस्तों आप इनकी टीम की देखिए बैटिंग पोजीशन को, अगर आप इनकी टीम में बैटिंग पोजीशन को देखें तो इनकी टीम में सिर्फ एक जैक है जो दोस्तों लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं। अगर दोस्तों ये टीम इसी बल्लेबाजी क्रम के साथ खेलता है तो जो उनकी टीम में गेंदबाज है ऑर्थोडॉक्स स्पिन, वो लेफ्ट हैंड से गेंदबाजी करता है और दोस्तों बड़ी आसानी के साथ उनकी टीम के जो कप्तान उनके चारों गेंदबाजी करा सकते हैं। और आप लोग जानते हैं जो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज हैं वो राइट हैंड बल्लेबाजों को परेशान करते हैं, इवन दोस्तों उनके विकेट चटका सकते हैं। तो क्या वो गेंदबाज इन बल्लेबाजों को परेशान कर पाएगा वाकई में? क्या दोस्तों वो गेंदबाज इन बल्लेबाजों को आउट भी कर पाएगा? इसके बारे में मैं आपको वीडियो में समझाऊंगा। फिलहाल दोस्तों फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो इस टीम में तीन ऐसे खिलाड़ी जिनको जरूर आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे small league point of view से, जिसमें दोस्तों मैथ्यू शॉर्ट है, फिर राशिद और पीटर सिडल को अपनी टीम में रखा। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है इसी टी ट्वेंटी मैच में जो एडिलेड का टीम है फावेद के प्लेस पे या कॉनवे के रिप्लेसमेंट पे वैश अगार को खिला सकता है। कैसे, क्यों, मैंने आपको समझाया।
अब दोस्तों देखिए, मैंने कहा भाई वो एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है उनकी टीम में। यहाँ पे आपका है मैथ्यू शॉर्ट। मैथ्यू शॉर्ट दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने दो बार आउट हुए और खुल के बल्लेबाजी भी नहीं की। साथ ही में दोस्तों ऐसे गेंदबाज जिनके पास थोड़ा सा पेस या बाउंस हो, उनके सामने भी इनको दिक्कत होती है। और आज ये टी ट्वेंटी मुकाबला गावा में खेला जाएगा, जहां दोस्तों तेज गेंदबाजों को बाउंस भी मिलता है। फिर दोस्तों आपके बल्लेबाज है हैरी हंट, जो कि दोस्तों अभी युवा है, लेकिन देखो लेग स्पिन के सामने इनकी समस्या है। और दोस्तों आपको टॉस के बाद देखना पड़ेगा जो अपोनेंट टीम उसने क्या किसी लेग स्पिन गेंदबाज को खिलाया। फिर दोस्तों आपके जैक आ जाएंगे। जैक तो दोस्तों एक लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, उसके बावजूद ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज ने इनको तीन बार ही आउट कर रखा है। लेकिन दोस्तों पता है बात क्या है, जो टीम का कप्तान होगा ना ब्रिस्बेन का, वो शायद रिस्क ना लेगा जैक के सामने अपने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी कराने का, क्योंकि वो नहीं जानता होगा कि इसके सामने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे वो लेग स्पिन गेंदबाजों को लगाएगा, क्योंकि दोस्तों जैक को देख लीजिए, लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने पांच बार ही आउट हुए और दोस्तों लेग स्पिन गेंदबाजों को अगर लगाया तो काफी अच्छा दोस्तों यहाँ पे उनको फायदा मिल सकता है। लेकिन दोस्तों देखना पड़ेगा टॉस के बाद क्या उस टीम ने किसी लेग स्पिन गेंदबाज को अपने प्लेइंग इलेवन में शामिल किया, जिसके चांस मुझे काफी कम लग रहे हैं। इसके बाद दोस्तों आपके जोनो वेल्स आएंगे, जिन्होंने पिछले टी ट्वेंटी मैच में शानदार बल्लेबाजी कर अड़सठ रन स्कोर किया, लेकिन दोस्तों ये भी ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने तीन बार ही आउट हुए। तो आपको पता चल चुका है इनकी टीम में कौन कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने आउट होते हैं। थॉमस कैली ने दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने ग्यारह बॉल में दस रन स्कोर किया और एक बार ही आउट हुआ। साथ ही में दोस्तों इनका जो साथ देंगे रियान गिब्सन, उनकी मैं बात करूं वो लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने दो बार ही आउट हो चुके हैं। अब दोस्तों आपको पता चल गया इनकी टीम के जो बल्लेबाज हैं उनको या तो लेग स्पिन गेंदबाज परेशान करेंगे या ऑर्थोडॉक्स, क्यों कैसे मैं आपको समझाऊंगा। फिलहाल दोस्तों देखिए मैथ्यू शॉर्ट है। मैथ्यू शॉर्ट के अगर दोस्तों मैं ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज के सामने परफॉर्मेंस की बात करूं, इसने रन तो काफी बटोरे, लेकिन दोस्तों ये आउट भी इसी गेंदबाज से हुआ। इसके बाद दोस्तों आपकी जैक की बात करूं तो जैक के सामने जैसा कि मैंने कहा ये भाई टीम के कप्तान पे डिपेंड करता है कि वो कितनी गेंदबाजी कराना चाहता है। फिलहाल दोस्तों दोनों का ज्यादा आमना सामना हुआ नहीं, इसलिए दोस्तों प्रेडिक्ट कर पाना काफी मुश्किल है जीत किसकी होगी। अगर दोस्तों पास्ट को देखा जाए तो कहा जा सकता है गेंदबाज की जीत होना चाहिए। फिर दोस्तों आपके दोनों वेल्स हैं जिनका मैंने बताया भाई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने तीन बार आउट हुए और इस ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज के सामने देखिए संभल के बल्लेबाजी की है। यानी दोस्तों आपको समझ आ गया कि भाई इस टी ट्वेंटी मैच में इस ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज पे काफी कम लोग फोकस करेंगे, लेकिन ये खिलाड़ी शानदार परफॉर्मेंस कर सकता है। अगर दोस्तों जो ये टीम है कौन सा एडिलेड का, इस टीम ने इस गेंदबाज के सामने संभल के बल्लेबाजी की तो फिर इसकी टीम के बल्लेबाज अच्छा और बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके बल्लेबाजों की परफॉर्मेंस बाकी गेंदबाजों के सामने आप देखेंगे जो कि काफी अच्छी है। साथ ही में दोस्तों मेरी एक बात का ध्यान रखना, जो टीम है ना ब्रिस्बेन का, उसकी टीम में गेंदबाज है जेवियर बर्लेट। देखिए जेवियर बर्लेट नाम का ये गेंदबाज जो है ये लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के सामने काफी अच्छी गेंदबाजी करता है। जब भी कोई लेफ्ट हैंड बल्लेबाज एडिलेड का बल्लेबाजी करेगा आप आओगे जेवियर बर्लेट को गेंदबाजी करते हुए। और दोस्तों जैक वेदरलैंड को 11 बॉल में 12 रन करने दिया, इवन एक बारी जेवियर बर्लेट ने इसको आउट भी किया। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको समझाया था एडलेड टीम के लिए, इसी तरह अगर मैं ब्रिस्बेन टीम की बात करूं, फिलहाल दोस्तों देखिए ब्रिस्बेन टीम का कोई भरोसा नहीं बल्लेबाजों का, इवन मैं इन पे कोई भरोसा करता भी नहीं हूं, लेकिन टीम के पास जो गेंदबाज उनके बारे में जरूर बताऊंगा। देखिए दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज तीन विकेट है, स्किटी का तीन विकेट है। इस टी ट्वेंटी मैच में ना तो स्किटी ने विकेट चटका ना जेवियर ने विकेट चटकाए। इसी टी ट्वेंटी मैच में मार्नुस लबुशेन खेले थे जिन्होंने दोस्तों शानदार गेंदबाजी कर विकेट चटकाए। साथ ही में इसी टी ट्वेंटी मैच में मोर्ने मोर्कल खेले जिन्होंने विकेट चटकाए थे, यानी ये दोनों गेंदबाज विकेट नहीं चटका पाए। इस टी ट्वेंटी मैच में दोस्तों जेवियर बर्लेट को तो सब्स्टिट्यूट कर दिया गया था सिर्फ एक ओवर गेंदबाजी करने के बाद, और स्किटी को पूरे चारों गेंदबाजी का मौका नहीं मिला। लेकिन दोस्तों ये बात है पिछले साल की, इस साल ही टीम के सबसे प्रमुख गेंदबाज हैं और मुझे लगता है इनको ज्यादा गेंदबाजी में मौके मिलेंगे और जितना मौका मिलेगा वो विकेट चटका सकते हैं। फिर दोस्तों आप यहाँ पे ही आपको दोनों ही तेज गेंदबाज यहां भी नजर आएंगे। अगर आप यहां बात करेंगे तो फिर देख लीजिए इन दोनों ही तेज गेंदबाज ने वापस से विकेट चटकाए। यानी दोस्तों आपको समझ आ गया ब्रिस्बेन टीम के कौन से हैं वो दो गेंदबाज जिनको किसी भी कीमत में अपनी फैंटेसी टीम से बाहर नहीं करना। इनके साथ दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं तो तीसरे गेंदबाज के तौर पर ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर सकते हैं। अब साथ ही में दोस्तों मैं आपको एक बल्लेबाज था एडिलेड का जोनो वेल्स, इसका मैं बताना चाहूंगा। भाई पिछली बार खेला पचपन रन स्कोर किया, जोनो वेल्स यहां खेला बीस रन स्कोर किया। फिर आप कहोगे भाई जोनो वेल्स ने यहां कुछ भी क्यों नहीं किया, तो दोस्तों मैं आपको कहना चाहूंगा जो जोनो वेल्स है उसने शायद से दो टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला। क्यों नहीं खेला? क्योंकि एडिलेड का जो टीम है उनकी टीम में भी काफी बड़े बड़े बल्लेबाज हैं जैसे कि एलेक्स कैरी, ट्रेविस हेड। जब ये खिलाड़ी वापस आते हैं तो दोस्तों जोनो वेल्स को टीम से बाहर होना पड़ता है, इवन दोस्तों इनको नीचे बल्लेबाजी करनी पड़ती है। जब दोस्तों आप जोनो वेल्स की बात करें, जब इन्होंने बीस नाबाद किया इसी टी ट्वेंटी मैच में जोनो वेल्स ने नंबर छह पे बल्लेबाजी की। और दोस्तों जोनो वेल्स काफी अच्छा बल्लेबाज है दोस्तों, मैं ऐसा मानता हूं, क्योंकि दोस्तों सिंगल डबल में बिलीव करता है और जब जब ये नंबर चार पे बैटिंग करेगा तब तक तब तक दोस्तों इसके परफॉर्मेंस करने के जो चांस है काफी हाई रहेंगे, इसलिए मैं जोनो वेल्स को लेकर किसी तरह का कोई भी रिस्क नहीं लूंगा। अब दोस्तों ये तो बात हुई भाई कौन से खिलाड़ियों को टीम में लेना है, क्यों लेना है, कैसे लेना है। अगर दोस्तों हम थोड़ी सी बात करें वेन्यू गाबा के बारे में, तो ये वेन्यू दोस्तों काफी न्यूट्रल वेन्यू है और दोस्तों ये उन वेन्यू में से एक है जहां पे बल्लेबाज और गेंदबाज आपको बराबर के फैंटेसी पॉइंट दिलाते हैं। क्योंकि खेले गए पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाज ने सोलह सौ तीन और गेंदबाज ने आपको सोलह सौ फैंटेसी पॉइंट दिलाए। इससे दोस्तों ये बात साबित होती है कि इस टी ट्वेंटी मैच में टीम कॉम्बिनेशन बनाना कतई आसान नहीं है और दोस्तों आपको काफी सोच समझ के आज अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान का चुनाव करना पड़ेगा। फिलहाल दोस्तों इस वेन्यू में खेले गए पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में स्पिन गेंदबाजों ने छब्बीस और तेज गेंदबाजों ने अड़तीस विकेट चटकाए। स्पिन गेंदबाजों का औसत काफी अच्छा रहा है। पहली पारी में तेज गेंदबाजों ने तेईस, स्पिन ने तेरह, दूसरी पारी में तेज गेंदबाजों ने पंद्रह, स्पिन ने तेरह विकेट चटकाए। इसी वेन्यू में दोस्तों ब्रिस्बेन की टीम अपने पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच गंवा चुकी है। इस वेन्यू में खेले गए पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में जैसा कि दोस्तों मैंने आपको वीडियो में समझाया है कि भाई बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को सपोर्ट है, तो देखो पिछले टी ट्वेंटी मैच में बेन ने तिरानवे किया इकसठ में, जो एक क्लर्क ने 85 किया 44 में, शाकिब महमूद ने चार विकेट चटकाए, आपके जिमी पियर्सन ने सैंतालीस नाबाद किया 44 में और मुजीब ने चार ओवर में 26 रन देके दो विकेट चटकाए। इसलिए दोस्तों बिग बैश लीग के मैच नंबर 46 में टीम कॉम्बिनेशन बनाना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको काफी सतर्क रहकर टीम कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। आप देख लीजिए आपके बल्लेबाज रन बना रहे हैं, आपका तेज गेंदबाज भी विकेट चटका रहा है, स्पिन गेंदबाज भी विकेट चटका रहा है। और इसलिए दोस्तों मैंने आपको समझाया था ये एकमात्र ऐसा वेन्यू है जहां सारे खिलाड़ियों के लिए कुछ ना कुछ मदद जरूर होगी। अब दोस्तों बात करेंगे मेरे फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं चाहूंगा आप लोग जरूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया। साथ ही में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको यह फायदा मिलेगा, जैसे मेरा कोई नया इंफॉर्मेटिव वीडियो आएगा आपको दोस्तों उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। नोटिफिकेशन मिलेगा तो उससे आपको पता है क्या फायदा होगा, आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिला आपको पता चल जाएगा आपके भाई की वीडियो आ गई तो आपको इंफॉर्मेशन लेना है, आप आओगे वीडियो देखोगे। जब दोस्तों आपको एक बार इंफॉर्मेशन मिल जाएगा तो निश्चिंत ही आप लोग अपने एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग विन कर सकते हैं। इससे ज्यादा दोस्तों आपको क्या चाहिए। बाकी अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करना चाहें तो इस वीडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी फैंटेसी में खुद से अपने एक अच्छा टीम कॉम्बिनेशन बना बेहतरीन परफॉर्मेंस कर पाए। और हाँ दोस्तों, telegram channel sports fantasy guruji को ज्वाइन करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्योंकि मैंने आपको समझाया भाई इस टी ट्वेंटी मैच में टीम कॉम्बिनेशन बनाना काफी मुश्किल होने वाला है, इसलिए हम टॉस का वेट करेंगे। टॉस के बाद देखेंगे एडिलेड की टीम ने किन किन गेंदबाज को खिलाया, उसमें वो गेंदबाज किस तरह की गेंदबाजी करते हैं, ब्रिस्बेन की टीम ने किन किन बल्लेबाज को खिलाया, क्या दोस्तों एडिलेड की टीम ने लेफ्ट एंड राइट हैंड बल्लेबाज के कॉम्बिनेशन को खिलाया। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए फाइनल टीम कॉम्बिनेशन भी आप लोग अपना बनाइएगा। फिलहाल दोस्तों टॉस से पहले जो टीम कॉम्बिनेशन मैंने बनाया इसमें मेरे पास एक कीपर बल्लेबाज है बेन डकेट, तीन दोस्तों बल्लेबाज हैं जिनमें क्रिस लिन, जोनोवेल सैम है। ऐसा ऑलराउंडर दोस्तों मैंने मैथ्यू शॉर्ट को रखा। एक बार फिर से दोस्तों मैंने अपनी फैंटेसी टीम में छह गेंदबाजों को शामिल किया जिसमें Peter Siddle, Skeete, Rashid, Xavier Bartlett, Wes Agar, Kuhnemann है और दोस्तों कप्तान वाइस कप्तान मैंने सिडल और राशिद को बनाया, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको बताया इन दोनों ही गेंदबाजों ने हमेशा से ब्रिस्बेन टीम के बल्लेबाजों को परेशान किया और हमेशा विकेट चटकाते हैं, इसलिए दोस्तों इन दोनों को कप्तान वाइस कप्तान किया। इनके अलावा दोस्तों अगर मैं कप्तान वाइस कप्तान के विकल्प की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे आपके पास स्किटी और जेवियर बर्लेट की जोड़ी है। और जेवियर को दोस्तों जब अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान करोगे ना तो एक चीज का ध्यान रखना कि जो अपोनेंट टीम है वो कितने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को खिला रहा है, कितने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को खिलाएगा, उसमें कितने को बल्लेबाजी का मौका मिलेगा। अगर दोस्तों एडिलेड का टीम ज्यादा ही लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को खिलाए तो जेवियर को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान आप वो कंडीशन में बना सकते हैं। फिलहाल दोस्तों जो मेरी पंट पिक है इस मैच में वो दोस्तों ये ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है जिसको मैंने स्पेशली अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया।
अब आप लोग ये फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन में चेंज क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जैसा कि दोस्तों मैंने आपको समझाया, मैंने क्रिस लिन लिया, आप दोस्तों यहाँ पे जाके जैक के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन मैंने आपको समझाया भाई जैक को टीम में लोगे तो फिर उसको राशिद खान परेशान कर सकता है, तो थोड़ा सा संभल के रहिएगा। अब दोस्तों लिन को मैंने इसलिए टीम में रखा, भाई मान लीजिए जो इनका टीम है वो दोस्तों पावर प्ले में सिडल और राशिद का इस्तेमाल ना करे तो हो सकता है ना कि लिन को अच्छा स्टार्ट मिल जाए। इसके बाद भाई इनके पास गेंदबाज तो एक है, कौन अच्छा, राशिद। अब राशिद खान कितने ओवर गेंदबाजी करेगा, अगर इन दोनों बल्लेबाज ने जिस तरह पिछले टी ट्वेंटी मैच में टिक के बल्लेबाजी की, अगर ये टिक के बल्लेबाजी करते तो रन स्कोर कर सकते हैं, इसलिए मैंने इनको टीम में शामिल किया। और दोनों वेस्ट तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट मेरी फैंटेसी टीम में रहेंगे। अब दोस्तों देखिए इन तीनों के अलावा मुझे कोई दूसरा विकल्प मिला नहीं जिसको मैं अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करता, इसलिए मैंने इनको लिया। मैथ्यू शॉर्ट का दोस्तों कप्तान वाइस कप्तान आप पूछोगे भाई आज क्यों नहीं बनाया, तो दोस्तों मैं आपको कहूंगा एक तो मुकाबला जो ये गाबा में खेला जाएगा जहां के विकेट में काफी दोस्तों बाउंस होगा, तो क्या ये उस बाउंस को दोस्तों हैंडल कर पाएगा, ये सबसे बड़ा सवाल। दूसरा दोस्तों हम टॉस का ही वेट करेंगे, तो उसके बाद ही देखेंगे क्या भाई इस टी ट्वेंटी मैच में मैथ्यू शॉर्ट को गेंदबाजी मिलेगा। अगर दोस्तों गेंदबाजी का मौका नहीं मिलेगा, जिसके अपडेट अगर मैं आपको टॉस के बाद टेलीग्राम में दूं, तो इस खिलाड़ी को कप्तान वाइस कप्तान हम नहीं बनाएंगे। रही बात दोस्तों गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो देखिए मैंने दोस्तों ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन करके मैथ्यू को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया, लेकिन दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है कि मैंने इस गलत खिलाड़ी को टीम में चुना या इसके अलावा कोई भी गलत खिलाड़ी आपको लगता है मेरी टीम कॉम्बिनेशन में, तो वीडियो में दी गई जानकारी का इस्तेमाल कर खुद से अपनी टीम में खिलाड़ियों का बदल सकते हैं। फिलहाल दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपके साथ कल फिर एक बार जुड़ूंगा एक नए वीडियो के साथ।